Good morning all of you. So basically आज हम लोग देखने वाले हैं uh, भारत में प्रेसों का विकास और एक छोटा सा टॉपिक है और आपके एग्जाम के लिए भी महत्वपूर्ण है गाइस। और हाँ, आपको मैं बता दूं कि एक छोटा टॉपिक और है, उसके बाद गाइस अठारह सौ पचासी आप लोग का स्टार्ट होने वाला है और आपके एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाती है कांग्रेस की स्थापना के बाद से, ठीक है। तो कांग्रेस की स्थापना के बाद जो भी गैस घटना होती है वो उस चीज़ को आप लोग ज़रूर हाईलाइट कीजिएगा। और हाँ, संडे और सैटरडे आप लोग का मतलब शनि और रविवार बंद रहेगा, फिर मंडे से कंटिन्यू हो जाएगा गैस। नाउ हम देखते हैं आगे की ओर क्या-क्या लिखा है फैक्ट और क्या-क्या आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है, तो हम सारा पॉइंट को कवर करने वाले हैं। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं पंद्रह सौ सत्तावन में पुर्तगालियों के द्वारा भारत में प्रेस का विकास हुआ था। मतलब इसके कहने का मतलब ये है कि भारत में पे-, अ, प्रेसों का विकास का श्रेय किसे जाता है, तो पुर्तगालियों को जाता है। क्वेश्चन पूछा भी जाता है आपके एग्जाम में कि, अ, भारत का, भारत में प्रकेश, अ, प्रेसों का विकास का श्रेय किसे जाता है, तो आपके ऑप्शन में होता है पुर्तगाल, तो यहाँ पे आप टिक लगा सकते हैं। नौ सत्रह सौ अस्सी में जेम्स ऑगस्टम हिक्की के द्वारा प्रकाशित भारत का पहला समाचार पत्र, क्या नाम है उसका, द बंगाल गजट। तो इस चीज़ को याद रखिएगा और पूछा भी गया और आगे भी पूछा जाएगा कि द बंगाल गजट जो भारत का प्रथम या पहला समाचार पत्र है उसे किसने प्रकाशित किया था गाइस, तो जेम्स ऑगस्ट हिक्की ने किया था। तो इस चीज़ को आप याद रख सकते हैं। नाउ आगे पॉइंट को यहाँ पे हम देखिए गाइस, भारत के द्वारा अंग्रेजी, याद रखिए भारत के द्वारा अंग्रेजी, अ, प्रकाशित प्रथम समाचार पत्र बेसिकली किसने किया था प्रकाशित, तो गाइस गंगा, गंगाधर भट्टाचार्य ने किया था और उस पेपर का नाम क्या था, तो बंगाल गजट नाम था। तो इस पॉइंट को भी आप याद रख सकते हैं अपने एग्जाम के लिए। नाउ आगे देखिए गाइस, यहाँ पे हम, अ, हिंदी में प्रकाशित प्रथम समाचार पत्र, अ, किसने प्रकाशित किया था, तो जुगल किशोर ने प्रकाशित किया था और उस पेपर का नाम क्या था गाइस, उदंत माल्डन नाम था। तो इस चीज़ को भी आप याद रख सकते हैं। नाउ आगे देखिए काफ़ी एक महत्वपूर्ण पॉइंट लिखा है, भारत में, अ, भारत में राष्ट्रीय प्रेस का स्थापना का श्रेय किसे जाता है, तो गाइस राजा राम मोहन राय का जाता है। और इस तरह पूछा भी जाता है आपके एग्जाम में कि भारत में राष्ट्रीय प्रेस का अ, स्थापना का श्रेय किसे जाता है, तो आपके ऑप्शन होगा राजा राम मोहन राय, तो यहाँ पे आप टिक लगा सकते हैं। नाउ नेक्स्ट पॉइंट का बात करें, अंग्रेजी भाषा में प्रकाशित प्रथम समाचार पत्र, उसका नाम क्या था गाइस, तो हिंदी पेप्टियार था और इसका प्रकाशन किसने किया था, तो हरिश्चंद्र ने किया था। तो इस चीज़ को भी आप याद रख सकते हैं। ना उसके बाद गाइस एक्ट आता है, एक्ट मतलब रूल आता है और बेसिकली यहाँ पे देखते हैं the censorship of press act, सत्रह सौ निन्यानवे में आता है और इसे कौन लेके आता है, तो वेलेजली लेके आता है। अब इस रूल में बेसिकली ये लिखा होता है गाइस कि आप पेपर में जो भी कुछ लिख रहे हैं तो अपने बारे में आप सारा डिटेल देंगे। सपोज अगर आप किसी कंपनी के बारे में या आप मेरे बारे में या किसी के बारे में कुछ भी आप मेंशन किए हैं तो यहाँ पे आप अपने बारे में मेंशन ज़रूर करेंगे कि संपादक कौन है, उसका नाम वगैरह, मतलब ए टू जेड डिटेल। और इस, इस रूल के तहत गैस क्या होता था कि प्री सेंसरशिप लेना पड़ता था और किससे लेना पड़ता था गैस, सचिव से लेना पड़ता था। तो इस चीज़ को भी आप याद रख सकते हैं। ना आगे देखते हैं, इस पे प्रतिबंध लगा दिया गया था और प्रतिबंध किसने लगाया था गैस, लॉर्ड हेस्टिंग लगाया था और कब लगाया था, तो अठारह सौ अठारह में लगा दिया था। तो यहाँ पे आप इस चीज़ को भी याद नोट डाउन कर सकते हैं। ना आगे देखते हैं गैस, लाइसेंसिंग रेगुलेशन आता है जो कि अठारह सौ तैंतीस में आता है और यहाँ पे बेसिकली कौन लाता है गैस, लॉर्ड एम्स्ट लाता है। और इसमें क्या होता है कि बिना लाइसेंस के प्रेस की स्थापना आप नहीं कर सकते हैं। और इसी के तहत गैस जो राजा राम का जो एक समाचार पत्र था मिरार अल अखबार क्या होता है गाइस, बंद हो जाता है, ठीक है। नाउ आगे हम देखते हैं गाइस प्रेस एक्ट 1835 आता है और उस प्रेस एक्ट 1835 बेसिकली कौन ले, लेके आता है गाइस, चार्ल्स मेटकाफ लेके आता है। और इसमें क्या होता है कि इसे भारतीय समाचार पत्र का मुक्तिदाता भी बोला जाता है, तो इस चीज़ को आप ज़रूर याद रखें। बोला जाता है मतलब ये है कि इससे पहले आप देख सकते हैं कि अगर आप कोई समाचार पत्र बेसिकली क्या कर रहे हैं गाइस, बेसिकली यहाँ पे आप कोई अपना एडिटोरियल वगैरह या आप कुछ भी मेंशन करते हो वहाँ पे काफ़ी सारा डिटेल मांगा जा रहा था इससे पहले, तो यहाँ पे क्या करता है गाइस, इसे सब को क्या करता है, ख़त्म कर देता है, ठीक है। तो इसीलिए भारत का आ, समाचार पत्र का मुक्तिदाता बोला जाता है। किसे बोला जाता है, तो चार्ल्स मेटकाफ को बोला जाता है। नाउ ये बेसिकली ये बोला था कि आप केवल क्या करते सकते हैं उस स्थान का बेसिकली आप नाम मेंशन कर सकते हैं। और यहाँ पे क्या किया था, लाइसेंसिंग जो भी रेगुलेशन था उसे भी बंद कर दिया गया था, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छा काम किया था बेसिकली गाइस प्रेस के आ, मामला में। नाउ इसके बाद कौन सा था गाइस, लाइसेंसिंग एक्ट अठारह सौ सत्तावन आता है और फिर पुनः उसे फिर लागू करता है। अब यहाँ पे देखते हैं मेटाकॉप क्या करता है, उसे गैस समाप्त कर देता है, बट जो आगे एक्ट आता है अठारह सौ सत्तावन फिर उसे क्या होता है गैस, पुनः उसे लागू कर दिया जाता है। अब लागू किया मतलब वही नाम वगैरह पूरा अपना डिटेल वगैरह दे सकते हैं, तो ये लागू कर दिया जाता है। नाउ फिर हम देखते हैं गैस वर्नाकुलर प्रेस एक्ट कब आता है, तो 1878 में आता है, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं बेसिकली इसे कौन आता है गैस, लॉर्ड लिटन आता है। और ये भारतीय भाषा के समाचार पत्र पर सरकारी नियंत्रण करता है, ठीक है। मतलब भारत जो भी वैसे भारतीय है जो समाचार पत्र पर बेसिकली निकाले हैं उस पर नियंत्रण नियंत्रण करने के लिए कई तरह के रूल लाते हैं बेसिकली ना। और ये सरकार के विरुद्ध कोई भी लिख नहीं सकते। अब इसके कहने का मतलब ये है कि कोई भारतीय है समाचार पत्र का बेसिकली अपना जो भी बिजनेस खोले हैं उसमें आप सरकार के विरुद्ध कोई भी बात नहीं लिख सकते हैं। तो ये और इसी के नियंत्रण करने के लिए एक वर्नाकुलर प्रेस एक्ट लाया था, तो इस चीज़ को भी आप थोड़ा सा याद रख सकते हैं ना। यहाँ पे हम बात करें गाइस आपका होता है गैस, अगर कुछ भी आप सरकार के खिलाफ मेंशन किए तो आप पे क्या होता है गैस, सजा दिया जाता है, मतलब फाइन लगाया जाता है, मतलब जिसमें आपको कुछ पैसा वगैरह मतलब अ, मतलब क्या होता है गैस, यहाँ पे बोलता है कि अच्छा आपने सरकार के खिलाफ लिखा, आप पे 500 या जो भी गैस कुछ जुर्माना लगाया जाता था, ठीक है। तो इस चीज़ को भी आप याद रख सकते हैं। और इसे ही क्या बोला जाता है गैस, मुँह बंद, मुँह बंद करने वाला अधिनियम भी बोला जाता है। तो इस चीज़ को भी आप थोड़ा सा याद रख सकते हैं ना। आगे आता है गैस लॉर्ड रिपन, और क्या होता है गैस इसमें आ, ये फिर क्या होता है वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को रद्द कर देता है। तो इस चीज़ को याद रखिएगा लॉर्ड रिपन। लॉर्ड रिपन क्या करता है गैस, जो प्रेस एक्ट है उसे बंद कर देता है। इससे पहले कौन लेके आता है गैस, लॉर्ड लिटन लेके आता है। ये भी वायसराय थे, ये भी वायसराय थे और ये भी एक प्रेस एक्ट लेते हैं, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट लेके थे, उसे बंद कौन करता है तो गैस यहाँ पे आप देख सकते हैं लॉर्ड रिपन। तो इतना कुछ आप याद रख सकते हैं, ठीक है। नाउ आगे हम फिर देखते हैं गैस क्या क्या होता है थोड़ा सा। और यहाँ पे देखिए बाल गंगाधर तिलक के द्वारा प्रकाशित पत, आ, कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट देखें, यहाँ पे हम देखें पत्र पर, जो भी पत्रकारिता के लिए ब्रिटिश सरकार को सजा पाने वाला पहले भारतीय थे। तो क्वेश्चन पूछा भी गया है और आगे भी पूछा जाएगा कि पत्र पत्रकारिता के लिए ब्रिटिश सरकार के सजा पाने वाला पहले भारतीय कौन थे? तो बाल गंगाधर तिलक थे। तो यहाँ पे भी आप टिक लगा सकते हैं। नाउ यहाँ ये गैस क्यों किए थे? क्योंकि उन्होंने सरकार के खिलाफ आवाज़ उठाया था। आ, आज भी आप इस चीज़ को देख सकते हैं, हाल ही का आज ये चीज़ नहीं है, बट बहुत ही रेयर केस में अगर आप बहुत ज़्यादा छापिएगा तो कहीं ना कहीं एक जो सरकार है उसके मन में एक ज़रूर फीलिंग आएगा किस तरह ये जो न्यूज़ है वगैरह बंद हो जाए, ठीक है। तो हमेशा गैस न्यूट्रल होके ही बेसिकली हर इंसान काम करता है। नाउ आगे देखिए हम फ्री हिंदुस्तान का बात करें गैस तो क्या होता है, तारकनाथ दास बेसिकली इसको क्या किया था, प्रकाशित किया था। ना आगे देखिए यहाँ पे इंडियन मिरर जो अखबार है बेसिकली किसने प्रकाशित किया था, देवेंद्र टाइगर तथा मनमोहन घोष ने बेसिकली क्या था, बेसिकली संस्थापक था। अच्छा, कुछ जो यहाँ पे मैं बात करूँ सपोज यहाँ पे बाल गंगाधर तिलक है, हम उसके बारे में आगे भी पढ़ेंगे, ऐसा नहीं है कि नहीं पढ़ेंगे, तो आगे भी आपके यहाँ पे आएगा। नो आगे हम देखेंगे अमृत बाजार पत्रिका किसने बेसिकली संस्थापक कौन था, तो शशि कुमार घोष था। तो इस चीज़ को याद रख सकते हैं। इंडियन ओपन का बात करें, ओपिनियन का बात करें, ये आगे भी हम पढ़ेंगे, यहाँ भी देख लेते हैं। महात्मा गांधी के द्वारा प्रारंभ हुआ था और कहाँ पे गए तो उन्नीस सौ तीन में कहाँ पे, तो दक्षिण अफ्रीका में, ठीक है। और प्रथम संपादक कौन था, तो मनु मन सुखलाल नाजर था, जो गुजराती, हिंदी, तमिल और अंग्रेजी में प्रकाशित हुआ था। तो इस चीज़ को भी आप थोड़ा सा याद रख सकते हैं। नाउ आगे हम बात करें द इंडियन नेशन किसने बेस्ट संस्थापक कौन था, तो कामेश्वर सिंह था। यहाँ पे हम बात करें गांधी जी के द्वारा फिर से हुआ था गैस। अंग्रेजी में जो समाचार पत्र था उसका नाम क्या था, हरिजन था। और साप्ताहिक साप्ताहिक जो पत्र था, पत्रिका था उसका नाम क्या था, तो हरिजन बंधु था, जो कि गुजराती भाषा में था। समाचार पत्र जो हरिजन सेवक था उसको कौन सा भाषा में था, तो गैस हिंदी भाषा में था। तो इस चीज़ को आप याद रखते हैं। डिपेंडेंट डिपेंडेंट किसने प्रकाशित किया था, तो मोतीलाल नेहरू के द्वारा ये समाचार पर बेसिकली प्रकाशित हुआ था। नाउ आगे भी हम यहाँ पे देखेंगे सोम प्रकाश के द्वारा द बंगाल साप्ताहिक समाचार पत्र ये किसने प्रकाशित किया था, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ईश्वर चंद्र विद्यासागर। अल हिलाल बेसिकली उर्दू साप्ताहिक था, आ, अबुल कलाम आज़ाद के द्वारा प्रकाशित हुआ था। लाला लाजपत राय के देखते हैं वंदे भारत, वंदे भारत मातरम बेसिकली उर्दू उर्दू दैनिक प्रकाशित हुआ था। और दीप पीलू जो हुआ था वो अंग्रेजी में प्रकाशन हुआ था। तो इस चीज़ को भी आप थोड़ा सा याद रख सकते। देखो फैक्ट बात है, इसे किसी भी आपको किसी भी कीमत में गैस प्री एग्जाम के लिए आपको याद रखना ही पड़ेगा। कौमी आवाज़ उर्दू अखबार था बेसिकली किसने प्रकाशित किया था, जवाहरलाल नेहरू और रफ़ी अहमद किदवाई के द्वारा प्रकाशित हुआ था। कॉमनवेल्थ की बात करें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाता है, हम आगे भी इसके बारे में पढ़ेंगे। एनी बेसेंट के द्वारा बेसिकली ये संपादित हुआ था अंग्रेजी पत्र में, ठीक है। तो इस चीज़ को आप याद रख सकते हैं आपके एग्जाम में, आपके एग्जाम के लिए कुछ इतना था गाइस। और देखो मैंने ज़्यादा डिटेल में नहीं गया गाइस, अगर ज़्यादा डिटेल में जाऊँगा अगर एक एक करके बात यहाँ पे हम करें कि बंगाल क्या जरूरत पड़ा तो बंगाल गजट पेपर आया था। तो हम इस सब के डिटेल में नहीं जा रहे हैं, बस एक छोटा सा गैस ओवरव्यू के रूप में हम आपके प्री एग्जाम के लिए कवर किए हैं, ताकि आपका जो भी गैस जनरल स्टडी का पेपर वो आपका कवर हो जाए। सो थैंक यू. अगर आप टेस्ट सीरीज वगैरह ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपका लिंक डिस्क्रिप्शन में, जो कि जिसमें आपको एवरी डे डेली आपको ट्वेंटी क्वेश्चन दिया जाता है और करंट अफेयर इंक्लूड होता है और एक साल के लिए वैलिड होता है, फाइव हंड्रेड रेट है, ठीक है। तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you, have a nice day guys. मन लगा के पढ़े, अपने लाइफ में हमेशा आगे बढ़ते रहे।